के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को।
जहां आपको मिलेंगी रिटन एग्जाम से लेकर।
तो सभी को जय हिंद। मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda twenty four seven पर। I hope सभी लोग आप स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, सकुशल होंगे। सभी का welcome है। Okay, so Suraj Sharma, Sumit Rana, Nikita Sharma, Shilpi Tiwari, I welcome you all on the platform of Defence Adda twenty four seven. Okay Suraj, okay, तो आज का हमारा सेशन अगेन यूनिक है, military gk और defence tech mcq पर ये बेस्ड है। सभी का welcome है। चलिए शुरू करते हैं। ध्यान रखिएगा आपके लिए ये सुपर कंटेंट बनाते हुए सुबह सुबह से बना रहा हूँ, सुबह I think साढ़े छः बजे से ये कंटेंट बना रहा था। तो आपके लिए चुन चुन के ऐसे क्वेश्चंस लाता हूँ जिससे आपका जो military gk और defence gk वो क्या होगा, एनहांस होगा और थोड़ा सा आपका दिमाग घुमाने वाला भी होगा। तो चलिए सभी लोग तैयार हैं तो चलो शुरू करते हैं। मैं इस सेशन को ज़रा शेयर कर दूं, अपने आप भी अगर शेयर करना चाहें तो शेयर कर सकते हैं ताकि नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर क्या हो, इंक्रीज हो। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आने वाला है और थोड़ा सा आपका दिमाग घुमाने वाला भी। चलो, तो पहला क्वेश्चन से आने से पहले आज बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है। आज क्या है, स्वर्णिम विजय वर्ष। आज के दिन सुबह ग्यारह बजे नहीं, अभी इसी बारह बजे के आसपास, ओके ये मेरा माइक गिर गया, सुबह बारह बजे वर्ल्ड का सबसे बड़ा सरेंडर इंडियन आर्म फोर्सेस ने कराया था। ये J O C Western Command Lieutenant General Jagjit Singh Arora और ये Chief Martial Law Administrator of East Pakistan General A A Niazi, इन्होंने आपका क्या करा था, डॉक्यूमेंट ऑफ सरेंडर पर सिग्नेचर करे थे। इसमें ये पर्सन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है <clears throat> Thomson, इनका सरनेम मेरे को आना थॉमस, जेम्स थॉमस। इन्होंने ही ए नियाजी को सरेंडर के लिए एग्री करवाया था। तो आज बहुत आइकॉनिक मूवमेंट है, ध्यान रखिएगा, आइकॉनिक डे है। और ये इवेंट आज से ठीक पचास साल पहले हुई थी। तो इंडियन आर्म फोर्सेस इसको स्वर्णिम विजय वर्ष के तौर पर सेलिब्रेट कर रहे हैं। ओके, बिल्कुल, sigma rule of Indian Army. Okay, चलो अब शुरू करते हैं सेशन को अपने, और मैं बस एक बार इस बात में सेशन को शेयर करना, ठीक है, चलो ओके। तो सभी को, हम सभी Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force को सभी को जय हिंद करते हैं और रिस्पेक्ट करते हैं अपने उन मार्टियर्स को जिन्होंने इंडिया की प्रोटेक्शन के लिए तो इंडिया की प्रोटेक्शन के लिए तो साथ ही साथ ह्यूमैनिटी, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान जो आज का बांग्लादेश है वहां पर पाकिस्तान आर्मी बंगालीज को मार रही थी, विमेंस का रेप कर रही थी, बच्चों को मार रही थी, उनको प्रोटेक्ट करा था। तो इंडियन आर्म फोर्सेस ने इंडिया की प्रोटेक्शन तो करी करी, लेकिन उन्होंने ह्यूमैनिटी की प्रोटेक्शन करी थी। ओके, तो सभी को भाई जय हिंद। So let's start first question on your screen. Which of the following is a I R missile? चलो इस क्वेश्चन का आंसर दो। Okay, which of the following is a I R missile? देखते हैं कौन इसमें सही आंसर देता है। Let's see which of the following is a I R missile. Hammer missile, Astra missile, Scalp missile और पाइथन मिसाइल। ओके, बिल्कुल दुर्गा राजपूत, सभी को भाई हैप्पी विजय दिवस। Sam Manekshaw, Sam Bahadur. Okay, which of the following I R, सबसे पहले तो I R का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। तो बी बताया है, सी बताया है, राखी शर्मा, निकिता शर्मा, सी शायद, तुषार वत्स ने ए बताया है। अरे यार ये तो गड़बड़ कर रहे हो, ये तो आप सभी लोग गड़बड़ कर रहे हो। देखो इस क्वेश्चन का आंसर है पाइथन। ये क्या है आपका I R, infra red, ठीक है। इंफ्रारेड जो मिसाइल होती है ये कैसी होती है? सबसे पहले आपकी ये ए ए एम होती है, यानी एयर टू एयर मिसाइल होती है। लेमन लैंग्वेज में हम इसे हीट सीकिंग मिसाइल बोलते हैं, ठीक है, लेमन लैंग्वेज में। ओके, हाँ, okay Rishabh Ranjan, most welcome sir. Infrared missile आपको हीट सीकिंग मिसाइल होती है। अब अस्त्रा जो है, अस्त्रा आपकी रेडार पर बेस्ड है, ठीक है, और ये इंडिया की डेवलप करी हुई क्या है, beyond visual range air to air missile है, B V R M RAM है, ये मीडियम रेंज है। हैमर और स्काल्प ये दोनों डिफरेंट मिसाइल हैं जो आपका राफेल में फिट की गई हैं। इस पे आपका लास्ट AFCAT में क्वेश्चन भी आया था, तो इस क्वेश्चन का आंसर तो ऑप्शन नंबर डी है। अब चलो इसके एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो एल सी ए तेजस से हमने पाइथन फाइव मिसाइल का टेस्ट किया है, और पाइथन फाइव मिसाइल जो है आपकी क्या है, एयर टू एयर मिसाइल है। क्या है? एयर टू एयर मिसाइल, लेकिन ये इंफ्रारेड पे वर्क करती है, हीट सीकिंग मिसाइल। अगर आपसे पूछा जाए कि पाइथन मिसाइल किसने डेवलप करी है, पाइथन मिसाइल है तो इसराइल की, लेकिन Python five D R D O ने ही डेवलप करी है। ओके, हम्म ओके, अगला, इसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा स्काल्प मिसाइल, ये ब्रह्मोस की तरह क्रूज मिसाइल है, ठीक है, ब्रह्मोस की तरह क्रूज मिसाइल है जो आपका राफेल में फिट की जाती है। इसकी रेंज तीन सौ किलोमीटर, कितनी है इसकी रेंज? तीन सौ किलोमीटर। हैमर मिसाइल, ये आपकी ग्राउंड अटैक मिसाइल है, ठीक है, इसकी रेंज आपकी साठ से सत्तर किलोमीटर तक होती है। Air to air heat seeking missile जिसे I R missile बोलते हैं, और ये आपकी है माइका, ये राफेल में फिट होती है, एयर टू एयर मिसाइल है, ये भी आपकी I R missile है। ओके, एंड मीटियोर, ये मीटियोर भी आपकी क्या है, एयर टू एयर मिसाइल है, लेकिन ये मीटियोर जो है ना, ओके माइका जो है ना ये बी we are missile है, सॉरी मैं गलत पढ़ गया, ये आपकी बी we are, ये रेडार से लॉक करके इसको फायर एंड फॉरगेट होता है, इसमें रेडार के साथ पर्टिकुलर से मॉनिटर करता है राफेल का कंप्यूटर, और ये आपका I R missile है, हीट सीकिंग मिसाइल। तो आपका राफेल में चार मिसाइल यूज होती है, मीटियोर, स्काल्प, हैमर और माइका। I think ये आपका क्लियर हो गया होगा। ओके, हम्म और ये है अस्त्रा। अस्त्रा जो है इंडिया की पहली indigenous air to air missile है, बी we are missile. इसकी रेंज जो है सेवेंटी किलोमीटर्स होती है। इसकी रेंज कितनी होती है आपकी? सेवेंटी किलोमीटर्स की रेंज होती है। और ये ऑल वेदर है, first ever B V R M यानी beyond visual range air to air missile. Okay, beyond visual range B V R M RAM इसे बोलते हैं। और ध्यान रखिएगा इसको सुखोई से शूट किया जाता है, यानी लॉन्च किया जाता है। ये उसकी ही आपको एक्चुअल इमेज जो डी आर डी ओ ने पब्लिश करी थी। क्लियर हो गया पॉइंट आपको? इस क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत किसी को समझ आ गया? हम्म ओके, I hope clear हो गया पॉइंट। जल्दी से बताओ, is it clear और नॉट कि इस क्वेश्चन का आंसर आपका पाइथन होगा? हम्म चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा। Let's see who will give the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर कौन देगा? अब ये क्वेश्चन का आंसर दीजिए। बड़ी आपस में आपने बात कर ली। हाँ नहीं, फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल आपका बहुत पुराना है, ठीक है, तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है नहीं। फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल आपका नाइनटीन एटी फाइव में आपका डेवलप किया गया था यू एस ए के द्वारा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में नहीं होता ये, ठीक है। ए आई तो अभी न्यू कंसेप्ट है। चलो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर, देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कौन व्यक्ति सही से देता है। Foreign intelligence service, ministry of state security, secret intelligence service and Mossad. Hmm चलो अब अपना अगर आपस में बातचीत करनी है तो मैं क्वेश्चन थोड़ी देर रुक जाता हूँ, आप आपस में अपने टेम्परेचर पूछ लो, कहीं पे बारिश हो रही है उसको पूछ लो, आंसर मत दो लेकिन, ठीक है। आप एक काम करो, आप लोग ना टेम्परेचर, वेदर फोरकास्ट सारा एक बार बात कर लो, उसके बाद फिर इस क्वेश्चन का आंसर देना, ठीक है। हम्म ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। ओके बिल्कुल, आपने कनिका स्किप नहीं करना बेटा, ध्यान रखो। सभी को पता है वर्ल्ड की सबसे खतरनाक एजेंसी जो है वो कौन सी है आपकी? मोसाद, इजराइल। कभी आप देखिएगा black September, okay, black September nineteen seventy two में आपका टेररिस्ट ने म्यूनिक ओलंपिक्स में, जहां पर आपके सारे प्लेयर्स होते हैं, ओके, वहां पर एंटर करके इजरायली जो खिलाड़ी थे उनको कैप्चर कर लिया था और बाद में रेस्क्यू ऑपरेशन में वो सारे इजरायली खिलाड़ी मारे गए थे। फिर मोसाद ने नाइनटीन सेवेंटी टू में एक ऑपरेशन चलाया था जिसका नाम था, ऑपरेशन का नाम क्या था, उस ऑपरेशन का नाम था Wrath of God, okay, Wrath of God. और आपका इजराइल की एजेंसी मोसाद ने जो जो इस ब्लैक सितंबर इवेंट में शामिल था दो हज़ार एक तक ढूंढ ढूंढ के मारा है। इसी तरीके से इजराइल का जो है ना हमेशा से कंसेप्ट, ईरान के अभी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस को डिस्ट्रॉय करना, न्यूक्लियर साइंटिस्ट को मारना, एक ऑपरेशन थंडरबोल्ट है एंटेबे, इनके जहाज को कैप्चर करके ले गया गया ले जाया गया था। इजरायली स्पेशल फोर्सेस जाती हैं और अपने सभी नागरिकों को रेस्क्यू करके लाती है। ओके, फिर आपका जो आपका मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट सिक्योरिटी है, चाइना की सिक्योरिटी एजेंसी है, सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस, उसे वैसे तो एम आई फाइव बोलते हैं, ठीक है, military इंटेलिजेंस, लेकिन वो सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस है। जेम्स बॉन्ड मूवी में एम आई सिक्स यूज किया जाता है। और आपका मोसाद तो आपका है ही, तो उस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। Option number C will be the right answer of this question. Okay, हाँ, गोल्डा मेयर। ओके, हम्म अगला question, the Spike missile is newly acquired from Israel by Indian government is related to which of the following. चलिए आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का। हम्म अभी कनिका देखूंगा आप क्या कह रहे हो, मेरे को क्वेश्चन ही नहीं समझ आया अभी आपका। चलो इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। स्पाइक मिसाइल, तो स्पाइक मिसाइल क्या है? एंटी टैंक मिसाइल है, टॉर्पीडो है, न्यूक्लियर पेलोड कैपेबल मिसाइल है। ओके, सो दिव्यांदु दिव्येंदु ने इसका आंसर सही दिया, अरमान खान मोहम्मद खान साहब ने, बिल्कुल एंटी टैंक मिसाइल है, ठीक है, और ये anti tank long range missile है, ठीक है, anti tank long range missile है। ओके, इसकी जो फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल पे है और ये आपका लॉन्ग रेंज मिसाइल है, एल आर एस एम, इसको ऐसे छोड़ा जाता है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, M D S. Okay, let's see who will give the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर कौन देगा? पी ए डी यानी पृथ्वी एयर defence. ये एम डी एस का मतलब मिसाइल defence सिस्टम, अपनी सिटीज को प्रोटेक्ट करने के लिए एनिमी एयरक्राफ्ट, ड्रोन, रॉकेट्स, उसके लिए क्या होता है, defence सिस्टम है। इंडिया के पास आपका पृथ्वी एयर defence सिस्टम के अलावा आकाश एयर defence सिस्टम है और Barak Barak S four hundred जो हमने रशिया से परचेज करा है, एस फोर हंड्रेड हमारा अब अगले साल जनवरी में हमको मिल जाएगा S four hundred. So obviously ये सबसे लेटेस्ट है एस फाइव हंड्रेड प्रोमेथियस, ये आपका किससे होगा, रशिया से होगा, ठीक है। Patriot missile system, Patriot missile system आपका यू एस ए का एयर defence सिस्टम है। आयरन डोम ऑब्वियसली आपका इसराइल का है और पृथ्वी आपका किसका है, इंडिया का है। सो, इस क्वेश्चन का आंसर भी फोर थ्री टू वन होगा, four three two one, very good, very nice. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये आपके एयर defence सिस्टम है। अभी सबसे एडवांस जो है वो एस फोर हंड्रेड है रशिया का, जिसकी रेंज आपकी फोर हंड्रेड किलोमीटर है, रेडार से इसको ऑपरेट किया जाता है। उसके बाद डेविड स्लिंग, ये इसराइल और यू एस ए ने बनाया है कॉम्बिनेशन। इसका जो हाइट है पंद्रह किलोमीटर की रेंज तक ये मार सकता है। ये आपकी चार सौ किलोमीटर की रेंज, इसकी रेंज सबसे ज़्यादा है, यानी इतनी दूर से आते हुए प्लेन को ये डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसकी रेंज तीन सौ किलोमीटर और पंद्रह किलोमीटर की हाइट तक हिट कर सकता है। फिर उसके बाद एस थ्री हंड्रेड, ये भी आपका रशिया का है, ये आपका दो सौ किलोमीटर का। फिर थार्ड, ये भी आपका यू एस ए का है और आपका M I M one zero four Patriot, जिसके बारे में आपको मैंने बताया। तो ये सारे क्या है, एयर defence सिस्टम होते हैं। इनमें शूट एंड स्कूट की कैपेबिलिटी होती है, यानी फटाफट शूट डाउन करके अपनी पोजीशन को चेंज करते हैं। ओके हम्म ओके <clears throat> चलो, consider the following statement regarding Tejas. चलिए आंसर दीजिए, what will be the answer of this question. Hmm Okay okay, अभी मैं क्वेश्चन जब कराता हूँ ना तो क्वेश्चन से रिलेटेड पूछा करो, here and there scattered questions का आंसर नहीं देता हूँ मैं। ओके, नासा का कोरोना का सन टच करके आया है उसके बारे में एक्सप्लेन कर दो, वो कोई अभी मतलब लीक सेट के मैं उसको बताने लगूँ, क्या बात कर रहे हो Himanshu. Okay, consider the following statement regarding L C A Tejas. The aircraft has air to air refuelling capability. क्या तेजस में air to air refuelling capability है? ओके, यस डेफिनेटली है। अच्छा, कोई मेरे को ये बता सकता है कि इंडिया का एयर टू एयर रिफ्यूलर जो एयरक्राफ्ट है उस एयरक्राफ्ट का नाम क्या है? Can anyone tell me? और सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है क्योंकि इसे डी आर डी ओ ने नहीं बनाया है, इसको हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड ने बनाया है। सो आपका सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ओनली फर्स्ट स्टेटमेंट आपका सही होगा। हम्म ओके, इस क्वेश्चन का आंसर ओनली वन होगा। बिल्कुल, I L seventy eight ये इंडिया का रिफ्यूलर है। आप मेरे को बता सकते हो एल सी ए तेजस की जो अभी इंडियन एयरफोर्स में जो स्क्वाड्रन है, ओके, एल सी ए तेजस की इंडियन एयरफोर्स में स्क्वाड्रन है वो कितनी स्क्वाड्रन है और टोटल इंडियन एयरफोर्स के पास इस समय कितने आपके तेजस है? I think thirty one है और अभी कुछ दिनों पहले वो थर्टी वन के थर्टी वन फाइटर एयरक्राफ्ट एक साथ उड़े थे। Okay, next question, Kamov two two six T utility helicopter recently seen in news would replace which line of defense helicopter? तो अभी आपका ये जैसे चिनूक हो गया, Apache, Chinook heavy lift helicopter है और अपाचे आपका अटैक हेलीकॉप्टर है। इसी तरीके से इंडियन नेवी के लिए रोमियो हेलीकॉप्टर परचेज किया गया, वो नेवी का A W S anti submarine warfare के लिए वो इम्पोर्टेंट होता है, ए एस डब्ल्यू सॉरी। तो आपका Kamov two two six T, M I twenty six, Cheetah helicopter, M I twenty five, M I seventeen V five. कल वो ग्रुप कैप्टन सिंह सर, उनका भी निधन हो गया, जो लास्ट सर्वाइवर थे। भगवान उनकी आत्मा को शांति करे। और चलिए सुल्लूर एयरबेस का, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सो हाँ सुल्लूर एयरबेस में है। Okay, hmm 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 flying daggers, okay, flying daggers के अलावा फ्लाइंग बुलेट्स भी है। Okay, so question number six का डी, डी नहीं होगा, इसका आंसर होगा चीता। Okay, Cheetah helicopter, Cheetah helicopter हमने नाइनटीन एटी सिक्स में बनाया था। तो ये रशिया का है, इसका थोड़ा यूनिक सा डिज़ाइन है। एक तो इसमें डबल रोटर है, ओके, एक इस तरीके से घूमता है और एक मतलब एक अगर क्लॉकवाइज घूमता है। दरअसल आपका जो हेलीकॉप्टर में आप पीछे एक छोटा सा फैन टाइप देखते हो ना, वो इस वजह से होता है ताकि रोटर के साथ साथ हेलीकॉप्टर ना घूमने लगे, उस वजह से इसको लगाया जाता है। यहाँ पर ये क्यों नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें एक फैन क्लॉकवाइज चलता है, एक फैन एंटी क्लॉकवाइज चलता है, एक फैन क्लॉकवाइज चलता है, एक फैन एंटी क्लॉकवाइज चलता है। इस वजह से इसमें यहाँ पर रोटर फैन लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। और उसमें यहाँ पे क्या लगाता है, विंग्स लगा दिए जाते हैं, ठीक है, फ्लैप्स लगा दिए जाते हैं। तो इससे इसकी क्या होती है, मनूवरेबिलिटी बहुत इंक्रीज हो जाती है। इससे क्या होता है, इसकी मनूवरेबिलिटी क्या होती है, बहुत इंक्रीज हो जाती है। ओके, अब आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है, ये होमवर्क का क्वेश्चन है और इसका आंसर मैं दूंगा आपको शाम सात बजे की क्लास में। ये आपको बताना है इस गन का नाम क्या है। ओके, इस गन का नाम क्या है, ठीक है। और बिल्कुल देखते हैं कौन इस गन का नाम सही बताएगा। Who will give the right answer of this question. ठीक है, इस गन का आपको नाम बताना है। ओके, देखते हैं इस गन का नाम। और ध्यान रखिएगा इस गन के हिंट मैं आपको दे रहा हूं, आ, ये ए के सीरीज की गन नहीं है। Number one, this gun is not related to any kind of A K series gun, A K forty seven series की गन ये नहीं है। और इसका रिलेशन हमारी पैरा एस एफ से है। पैरा एस एफ अभी तो टवॉर असॉल्ट राइफल जो इजराइल से यूज करते हैं, इजरायली गन है, उसको यूज करते थे, लेकिन नाइनटीन नाइंटी नाइन, क्योंकि टवॉर जो आपकी आई है दो हज़ार तीन के बाद इंडिया में ही है, तो दो हज़ार तीन से पहले पैरा एस एफ इस गन को यूज करती थी फॉर इट्स ऑपरेशन। इस गन की कैपेसिटी ये है, हाई टारगेट रेट और काफ़ी हार्ड कोर है, पानी धूल किसी में फेंको साफ करो फायर करती है। ओके, हाँ बताया था, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और इसके लिए आप पैरा एस एफ के मेजर है, major Iyer, okay major Iyer करके यूट्यूब में ध्यान रखो, उनका पूरा इंटरव्यू सुनिएगा, उसमें इस गन के बारे में बताते हैं, मेरे को भी वहीं से पता लगा था। ठीक है, ए के एम सेवेंटी फोर नहीं है, ए के एम सेवेंटी, पहले तो ए के सेवेंटी फोर वो आपकी क्या है, हेकलर एंड कॉच की एम पी फाइव का वर्जन बना रखा है वो। Okay, seven point six two bolt की सी क्यू बी गन है वो। Okay okay, which of the following anti submarine warfare, anti submarine warfare India में आपका पी आई एट और रोमियो ठीक है, रोमियो पी आई एट आपका एयरक्राफ्ट है, रोमियो आपका हेलीकॉप्टर है। इसके अलावा आपका एंटी सबमरीन के लिए कौन सा यूज किया जाता है? विशाखापट्टनम। तो let's see, I N S Kiltan, I N S Kamorta, I N S Kadmatt और I N S Kavaratti. Okay, hmm M four M two six नहीं है, ठीक है, I N S Kavaratti. अभी ये आपका प्रोजेक्ट जो है प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव आई, ठीक है, ध्यान में याद है प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव आई, एक दिन आपको सारे प्रोजेक्ट भी कराए थे, ये उससे रिलेटेड गन है। Rudram successfully tested by D R D O. तो रुद्रम आपकी किस टाइप की मिसाइल है? ओके, रुद्रम आपकी किस टाइप की मिसाइल है? Okay, let's see, cruise missile, anti tank guided missile, anti radiation missile, medium range surface to surface missile. तो किस टाइप की मिसाइल है? ओके, हाँ, ओके, तो हम्म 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 तो गीतांशी ने इसका आंसर दिया है बी। बी क्यों है? रुद्रम है एंटी रेडार मिसाइल है, दुश्मन के टर्मिनल रेडार ऑपरेटेड जितने भी वेपन्स होते हैं एयर defence के लिए, एनिमी जो प्रोटेक्ट करता है अपने कम्युनिकेशन, यानी ये जो मिसाइल है दुश्मन के रेडार को डिस्ट्रॉय करती है। अब चाहे वो वेपन लोकेटिंग रेडार हो, चाहे वो कम्युनिकेशन वाला रेडार हो, या आपका दुश्मन का किसी भी टाइप का रेडार हो, तो ये एंटी रेडिएशन मिसाइल हम इसे बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? Anti radiation missile. Option number C इसका राइट आंसर हो। ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। ओके, डी आर डी ओ ने एक क्या है, consider the following statement regarding D R D O smart system. Okay, smart, it is a missile assisted release lightweight anti torpedo system. Okay, Varunastra is the first indigenous heavyweight ship launch anti submarine electric torpedo. Okay, चलो कल के होमवर्क, जो कौन सा होमवर्क था कल का, याद दिलाओ मेरे को। वो बच्चों ने, हाँ वो आंसर दे दिया था बच्चों ने, वो आपसे पूछा था ना राहु केला, वो सही दिया था आंसर। हम्म ओके, तो बोथ है। वरुणास्त्र आपका एक हैवीवेट टॉर्पीडो है जो डी आर डी ओ ने बनाया, और वो smart anti submarine smart torpedo system में चलता है। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर बोथ नहीं होगा। ओके, इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू होगा। स्मार्ट का जो है ना, ये आपका light weight missile assisted release, light weight नहीं है, हैवी वेट है, ठीक है, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी होगा इसका आंसर। अच्छा, अब ये आपको जो दिखाई दे रहे हैं आपका पहला होमवर्क तो उस गन का नाम हो गया। दूसरा होमवर्क है आपको ये हेलिना मिसाइल दिख रहा है और इधर आपको इसका नाम ध्रुवास्त्रा दिख रहा है। This is Helina, okay, और this is Dhruvastra. दोनों आपके क्या है, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है नाग फैमिली के, ठीक है। दोनों क्या है आपके एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है नाग फैमिली के। आपको ये बताना है कि इसमें से आपका इंडियन आर्मी के लिए कौन सा है और इंडियन एयरफोर्स के लिए कौन सा है, ठीक है। ये बता सकता है कि अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि इंडियन आर्मी के लिए हेलिना है या ध्रुवास्त्रा है, तो इसको जरूर बताइएगा। ओके, हम्म अगला question, which of the following is not a part of integrated missile development program? तो इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम में कौन सा इंक्लूड नहीं किया जाता है? ऑब्वियसली तेजस तो नहीं होगा, तो जिसमें आपको थ्री दिखे वो आंसर डेफिनेटली नहीं होगा। ओके, यानी आपका आपका बी और सी तो एलिमिनेट किया जा सकता है, ठीक है। फिर नाग आपका एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, ये डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम साहब ने नाइनटीन एटी सिक्स में शुरू करा था। अग्नि बिल्कुल, लॉन्ग रेंज त्रिशूल ये भी आपका है। फिर इसमें पृथ्वी भी आती है, लेकिन इसमें आपका ब्रह्मोस नहीं आता, क्योंकि ब्रह्मोस हमने किससे लिया है आपका, ओ सॉरी इसमें not part पूछा ना, ब्रह्मोस नहीं आएगा क्योंकि ब्रह्मोस इंडिया और रशिया का है, तो टू और थ्री इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि not a part of integrated missile system. Okay चलो, हम्म ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। Name the fourth Scorpion class submarine received okay by the Indian Navy under project seventy five. तो फोर्थ सबमरीन कौन सी है? फोर्थ सबमरीन नहीं, उसमें चिया ये पूछा गया है आपका कि कौन सा पार्ट नहीं है, तो कौन सा पार्ट नहीं है, तो आपका तेजस और ब्रह्मोस पार्ट नहीं है। ओके, तो आपकी हाल ही में अभी कौन सी सबमरीन को इंक्लूड किया गया है? वेला, वेरी गुड। देखो एक प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव है जिसमें हम सिक्स स्कॉर्पियन सबमरीन को परचे बना रहे हैं। सबसे पहले कलावेरी, खंडेरी, वगीर, काला कारंज, वेला, वेला तक आ गया। अब हमारी जो सिक्स्थ है अंडर कंस्ट्रक्शन वो I N S Vagir है। ये क्यू आर कोड कहाँ से जनरेट हो गया? ओके, और ये आपका प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव है। Okay, which Indian Air Force squadron participated in Blue Flag two thousand one international exercise? तो ब्लू फ्लैग में आपका कौन सा फाइटर एयरक्राफ्ट यूज किया गया है? तेजस, मिराज, सू थर्टी और MiG twenty nine. According to you, हाँ Rishabh Singh as usual funny guy. Okay <coughs> हाँ okay, which Indian Air Force squadron participated in Blue Flag exercise two thousand one? Okay, option number B, D, B, Mirage, Mirage, Mirage. ये इजराइल के साथ हुई है हमारी military एक्सरसाइज, ठीक है। और इसमें हमारे फॉरेन मिनिस्टर भी गए थे। A I F participate Mirage two thousand fleet in Blue Flag exercise in Israel. Okay, Israel में। ओके, अगला, रशिया से लिया नहीं गया था, ठीक है, रशिया से लिया नहीं गया था आपका, रशिया के साथ मिलकर डेवलप किया गया। रशिया की एक रिवर है मोसोकोवा रिवर और ब्रह्मपुत्र रिवर, दोनों को क्लब करके ब्रह्मोस बना है। ओके, आज मेरी एनर्जी लो लग रही है। हाँ, आज थोड़ा सा मेरे को भी फील हो रहा है कि आज मेरी एनर्जी लो लग रही है क्योंकि मैंने चाय नहीं पी है। खैर कोई बात नहीं, कंटेंट में कोई दिक्कत नहीं है। चलो, Recently Ovda Air Base was in the news is located France, Israel, Tajikistan और अफगानिस्तान। जैसे सी डी एस में पूछा था बागराम एयरबेस कहाँ पर है, तो आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो आपका ये इसराइल में है, ये ब्लू फ्लैग एक्सरसाइज वहीं पर हुई थी। हाई स्पीड एक्सेप्टेबल, ओके चलो, high speed expendable aerial target HEAT, okay, flight tested by, इसका नाम क्या है? अभ्यास, विराट, निर्भय और आकाश। ओके, हम्म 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 अब बताओ अभ्यास, विराट, ये क्या है? अपना डी आर डी ओ ने हमारे मिसाइल को टेस्ट करने के लिए, जो हमारी मतलब एनिमी एयरक्राफ्ट को टेस्ट करने के लिए जो बनाया है, एक टारगेट बनाया जाता है, उसको बोला जाता है। ओके, कैम्ब्रियन पेट्रोल में आपका कौन सी गुरखा रेफ्रिजेंट गोरखा रेजिमेंट ने गोल्ड मेडल जीता है? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। कैम्ब्रियन पेट्रोल में कौन सी गोरखा रेजिमेंट ने आपका जीता है? ये आपका स्पेशल फोर्सेस का होता है। ओके, दो हज़ार इक्कीस का विनर कौन है? Indian army. और आपका कौन सी गोरखा रेजिमेंट? अभी इसका ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो गया है क्योंकि हमारे जो सी डी एस सर थे, ठीक है, सी डी एस साहब जनरल विपिन रावत, सोलह दिसंबर उन्नीस सौ अठहत्तर यानी आज के दिन ही वो फिफ्थ गोरखा राइफल में as a second lieutenant commissioned हुए थे। Okay, so fifth Gorkha rifle frontier force. Next question, ये रिपीट हो गया। Which of the following is not a inter service establishment? इनमें से कौन सा इंटर सर्विस, ओके अच्छा, मेरा वीडियो स्टक नहीं कर रहा साहिल, मैं तो देख रहा हूँ, ठीक है। हम्म तो जल्दी से बताओ, which of the following is not a inter service establishment? Inter service जहां पर तीनों सेनाएं आपस तीनों सेनाओं की ट्रेनिंग नहीं होती है। ओके हम्म बिल्कुल, तो ओ टी ए, क्योंकि ओ टी ए में आपका आर्मी की ट्रेनिंग होती है, वो lady cadets and male cadets, gentleman cadets दोनों की। नेशनल defence कॉलेज दिल्ली में है और आपका नेशनल defence एकेडमी, अब तो उसमें भी गर्ल्स को शुरू कर दिया गया है। आर्म फोर्सेस, ये आपका डॉक्टर्स होते हैं, M B B S, air force, navy, army सभी के लिए। अगला question, headquarter of Southern Naval Command. Southern Naval Command का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? विशाखापट्टनम, तिरुवनंतपुरम, कोच्चि और चेन्नई। ओके, जल्दी से बताओ, विशाखापट्टनम, तिरुवनंतपुरम, कोच्चि और चेन्नई, क्या होगा answer? <clears throat> Okay, let see who will give the right answer of this question. तो कोच्चि में है। ओके, तो वेरी गुड, जी हाँ, कोच्चि को क्वीन और ऑफ अरेबियन सी, ध्यान रखिएगा इंडियन नेवी में आपकी ओनली तीन कमांड है, क्योंकि इंडियन ओशन को ही तो गार्ड करना है। Western command headquarter Mumbai, eastern command headquarter Visakhapatnam और वाइजैग, और southern command Kochi. Next question, the rank of captain of Indian Navy is equivalent to which of the following? Captain of the Indian Army, group captain, ये रीजनिंग में आपके AFCAT में इस तरीके के क्वेश्चन होता है। Group captain in the Indian Air Force, lieutenant colonel of Indian Army, wing commander of Indian Air Force. What will be the answer of this question? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Okay, the rank of captain of Indian Navy is equivalent to which of the following? Captain of the Indian Army, group captain in the Indian Air Force, lieutenant colonel of Indian Army, wing commander of Indian Air Force. So इस क्वेश्चन का answer group captain of Indian Air Force. अगर आप देखो तो ये इंडियन नेवी, तो आपका एक कैप्टन है, ये आपका ग्रुप कैप्टन से और इधर आपका कर्नल से, ठीक है। सो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। ओके हम्म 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 चलो next question, which of the following statement is correct? India has bases in many friendly countries, it does not carry exercise. Not correct, correct पूछा है। Okay, it does not carry joint exercise करती है, it has separate maintenance command, okay, और नो ऑफिसर अभी तक। तो <clears throat> क्या होगा इस क्वेश्चन का answer? It has bases in many friendly countries, तो जैसे नेपाल है, मालदीव्स है, तो इनमें तो नहीं है। एक तजाकिस्तान में हमारा military बेस है और यू ए ई में, तो मैनी कंट्रीज में तो नहीं है, लेकिन इंडियन एयरफोर्स की एक सेपरेट मेंटेनेंस कमांड ज़रूर है।
Air Marshal Arjan Singh, ये इंडियन एयरफोर्स से पहले हैं जो एयर मार्शल बने थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा यार, सी होगा। ओके, तो इंडियन एयरफोर्स की आपकी कितनी कमांड है? इंडियन एयरफोर्स की one two three four five six seven command है। मेंटेनेंस कमांड आपका नागपुर में है, वेस्टर्न कमांड आपका दिल्ली। जब भी मैं गुड़गांव ऑफिस जाता हूँ तो सुब्रतो पार्क पड़ता है, यहीं से ही आपका जो बालाकोट पे स्ट्राइक हुई थी ऑपरेशन बंदर, वो यहीं से ही कंडक्ट की गई थी। मतलब जो उसका सारा प्लानिंग प्रोसेस वो आपका वेस्टर्न एयर कमांड है, वहाँ पे लिखा रहता है trace trespasser will be shoot at sight, मतलब कोई भी अगर दीवार फांदेगा उसे देखते ही गोली मार दी जाएगी। गरुड़ कमांडो फोर्स उसको प्रोटेक्ट करती है। Okay, which of the following is not correct? BrahMos is a supersonic cruise missile made by India and Russia Federation. Okay, बिल्कुल सही। ब्रह्मोस का जो नाम है two river Brahmaputra of India और मोस्कोवा रिवर ऑफ रशिया से लिया गया, बिल्कुल करेक्ट है। Indian military scientist were capable to integrating BrahMos cruise missile with Sukhoi thirty M K I, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, क्योंकि squadron number triple two tiger shark, तो पहली तीन स्टेटमेंट सही हो गई, तो ये आपकी गलत है, क्योंकि ये आपका सुखोई रशियन प्लेन है, इसे डी आर डी ओ तो बनाता ही नहीं है। Okay, hmm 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 Which of the following is not correct about Andaman Nicobar command? ये एक इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड है, बिल्कुल थिएटर कमांड जो था जनरल बिपिन रावत ना इसी पे ही वर्क कर रहे थे कि वो थिएटर कमांड जिसमें आर्मी नेवी एयरफोर्स का कोलैबोरेटिव और कोऑपरेटिव अप्रोच होता था। तो हमारी जो पहली इंटीग्रेटेड कमांड है वो आपकी अंडमान निकोबार कमांड है, क्योंकि उसको प्रोटेक्ट करने के लिए दो हज़ार दो में से बनाया गया था। तो जब इसे दो हज़ार दो में बनाया गया था तो ऑब्वियसली ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर में तो उसका कोई है ही नहीं कुछ, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इसका कोई कुछ इंपॉर्टेंस ही नहीं था। Option number D. Next question, <clears throat> Assam Rifles, Badlu Ram का बदन जमी के नीचे है और हमें इसके राशन मिलता है। अठारह सौ पच्चीस, अभी असम राइफल न्यूज़ में भी थी, एक कमांडिंग ऑफिसर एम्बुश में मारे गए थे। तो असम राइफल्स जो है आपका अठारह सौ पच्चीस में बनी थी और ये एक पैरामिलिट्री फोर्स है। असम राइफल्स एक्चुअली में क्या है, एक पैरामिलिट्री फोर्स है, लेकिन इसको जो ऑपरेट करता है वो मिनिस्ट्री ऑफ defence करता है, इंडियन आर्मी के अंडर आती है, लेकिन इसका जो सारा इसका जो कॉस्ट बियर करता है वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स करता है। ये पैरामिलिट्री फोर्स है इंडिया की। Which of the following is correct? Infantry regiment is also known as mechanized infantry regiment. नहीं, मैकेनाइज जो आर्मर्ड कोर होती है, टैंक्स वगैरह होते हैं, उनकी जो रेजिमेंट होती है, जो बी एम पी में बैठ के आगे दुश्मन को स्ट्राइक करते हैं, उसे मैकेनाइज इन्फेंट्री बोलते हैं, तो ये नहीं होगा।
Corps of electrical and mechanical engineers subsumed as corps of engineer. Army medical और आर्मी डेंटल कॉप अलग अलग है, नहीं है। आर्मी केवल एक ही है, ए एम सी, उसी में ही डेंटल आते हैं। आर्मी की अपनी एयर defence है, बिल्कुल बिल्कुल आर्मी की अपनी एयर defence है। और कॉर्प्स ऑफ इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सब कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर, वो तो आपका ई एम ई होता है। तो आर्मी की अपना एक आ, कोर जिसे आ, बोलते हैं army aviation corps A A C, और A A D army defence corps भी है। ऑप्शन नंबर डी होगा, डी होगा, बी तो नहीं होगा, डी होगा इसका answer. Okay, army air defence होती है ना, okay, army air defence A A D होती है। ओके, अगला question, which of the following is not a command of Indian Army? Feeling around Indian Army की कौन सी कमांड नहीं है? South western, north eastern, central और army training command. Okay, Neha Mishra, अभी मैं पी डी एफ डाल ही नहीं रहा इस वजह से, बाकी डाल देता हूँ आज वाली, जैसे ये मैं पी डी एफ डाल दूंगा। ओके हम्म तो आपकी देखो इंडियन आर्मी की सात कमांड है, northern command Udhampur, nine para और फोर पैरा इसी के अंडर आती हैं। सबसे ज़्यादा पाकिस पाकिस को जो उनकी आ, उनको खातिरदारी करती हैं वो आपका नॉर्दर्न कमांड, शिमला में ट्रेनिंग कमांड है, लेकिन आप देखोगे नॉर्थ ईस्ट में कोई कमांड नहीं है, और यहाँ पर आपको नॉर्थ ईस्टर्न कमांड दिया हुआ है, तो ये इसकी कमांड नहीं है। Okay, next question, which of the following is not signify a battle tank? इनमें से कौन सा एक बैटल टैंक नहीं है? हम्म which of the following is not signify a battle tank? इनमें से आपका कौन सा बैटल टैंक <clears throat> नहीं है? <clears throat> Okay, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो आपका के नाइन, के नाइन आपका क्या है? हॉइट्जर गन है। क्या है? हॉइट्जर गन है, ठीक है। This is K nine Vajra howitzer gun, shoot and scoot capability के साथ। Next question, arrange the following military training institutes in India in their term, okay, in their term, मतलब लोकेशन के हिसाब से आपको बताना है। तो सबसे पहले तो आप में से कई लोग इंडियन military एकेडमी जाना होगा, तो ये तो देहरादून में है, तो ये तो सबसे नॉर्थ में होगा। हमें नॉर्थ में जाना है, नॉर्थ से साउथ, तो देहरादून तो सबसे नॉर्थ में है, तो ऑप्शन वन से जो शुरू हो रहा है वही आंसर होगा। उसके बाद आता है national defence college. National defence college आपका दिल्ली मेरी जान में है, ठीक है, दिल्ली में है, तो देहरादून के बाद आपका दिल्ली आएगा, तो यानी one four, option number B इसका राइट आंसर होगा। फिर नेशनल defence एकेडमी आपका खड़कवासला, और कॉलेज ऑफ defence मैनेजमेंट आपका सिकंदराबाद, या मेरे ख्याल से सिकंदराबाद में है, और ओ टी ए तो आपका कोयम्बटूर बिल्कुल है। <clears throat> अरे ऑप्शन नंबर बी होगा, ए नहीं होगा। Okay very good. Next question, answer दो। <clears throat> जैसे तेजस की जो स्क्वाडन है, दो स्क्वाडन है, एक फ्लाइंग डैगर्स है स्क्वाडन नंबर पैंतालीस और एक फ्लाइंग बुलेट्स है। ये मैं क्वेश्चन कई बार करा चुका हूँ, इसका तो आंसर आप अच्छे से दोगे, ठीक है। अपाचे का ग्लैडिएटर्स और ग्लो मास्टर, ओके, यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा फोर थ्री हाँ फोर वन, ओके, यानी आपको ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्त्रा। अभी देखो अस्त्रा आपकी क्या है, B V R air to air missile है। आकाश जो है आपकी सरफेस टू एयर मिसाइल है। सागरिका ये आपका सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है, K nine K four series है। और निर्भय आपकी क्या है, शॉर्ट रेंज क्रूज मिसाइल है। तो उस क्वेश्चन का आंसर होगा थ्री वन, ऑप्शन इसमें मैच नहीं कर रहे, three one four three one four two, ठीक है, थ्री वन फोर टू ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन आर्मी का काउंटर एजेंसी स्कूल कहाँ पे है? तो मिजोरम में है, वेरंगटे, ठीक है। बेलगांव में घातक कमांडो स्कूल है, बेलगांव में क्या है, घातक कमांडो स्कूल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, परमवीर चक्र, ये एक बार मैंने क्वेश्चन भी बताया था, परमवीर चक्र, अशोक चक्र, बाकी जितने भी चक्र हैं ये सावित्रीबाई खलोनकर ने इनको क्या करा था, डिजाइन करा था, जो किन की धर्मपत्नी थी, विक्रम रामजी खलोनकर की, ठीक है। फिर L M G, L M G हमने इसराइल से जो ली है, देखो ये टवॉर तो हम यूज करते हैं special forces, Sigma S one six saucers rifle ये यू एस ए से ली है, नगेव ये आपकी लाइट मशीन गन है, और असमी ये हमने एक एस एम जी डेवलप करी है इंडिया ने, वो बनाया। तो Tavor S I G saucer rifle जो यू एस ए से ली है, असमी ये इंडियन आर्मी और डी आर डी ओ ने मिलकर बनाया। असमी का मीनिंग आप लोग मेरे को, असमी ये एक हिंदी वर्ड है, इसका इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मीनिंग ज़रूर बताइएगा। और ये आपकी नेगेव जो एल एम जी हमने ली है, ठीक है। कभी भी आपका हम्म आ, कोई भी military ऑपरेशन होता है ना, तो उसमें एक फायर स्टेशन होता है, military टैक्टिस होता है, तो फायर स्टेशन में आपका एल एम जी नहीं, उसमें एच एम जी को डिप्लॉय किया जाता है। एल एम जी काफ़ी भारी होती है, इसको इसमें हायर फायर रेट, दुश्मन को सप्रेस करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। मार्कोस, मार्कोस जो है आपका ये बनाई गई थी नाइनटीन एटी सेवन में, जब मालदीव्स वाला एक क्राइसिस हुआ था, ऑपरेशन कैक्टस, तब इसको बनाया गया था। गरुड़ा फोर सबसे लेटेस्ट है, offence by defence. Para S F आपका नाइनटीन सिक्सटी, पहले पैराशूट रेजिमेंट आपका वर्ल्ड वॉर में बनी थी, लेकिन पैरा एस एफ आपका नाइनटीन सिक्सटी सिक्स सिक्सटी फाइव की वॉर में बनी थी, क्योंकि हमने आ, क्या है जम्मू कश्मीर में एक जगह है उसको पैरा एस एफ ने ही करा था, और ये आपको मैंने बताया था। N S G S P G ये आपका नाइनटीन एटी सिक्स में। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा फोर फोर थ्री, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। ओके, हाँ, हम्म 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 कीन कुमार, अच्छा ये आजकल चल रहा है, हम कीन कुमार, चाइना को पता ही नहीं क्या पता। ओके, इंडियन आर्मी की कितनी कमांड है? तो देखो न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी एक है, इंडियन नेवी की तीन कमांड है, इंडियन एयरफोर्स की सात कमांड है, यहाँ पे छह लिखी हुई है और इसकी इनकी पांच है। तो इस क्वेश्चन रुको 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 रुको, आ, ये थोड़ा गलत है क्वेश्चन, ये गलत है। इंडियन एयरफोर्स की आपकी पांच कमांड है, सात कमांड है इंडियन एयरफोर्स की। इंडियन एयरफोर्स में देखो ये कितनी आर्मी की, सात कमांड इंडियन आर्मी की है और इंडियन एयरफोर्स की आपकी आ, छः कमांड है। हाँ वही गड़बड़ हो रहा है ना क्वेश्चन में, गलत है ये। एक्चुअली इंडियन एयरफोर्स की तो छः कमांड है, इंडियन आर्मी की सात कमांड है, ठीक है। तो ये वन टू थ्री करके इस तरीके से ध्यान रखिएगा। मिसाइल पार्क अग्निपथ कहाँ बना है? ये आपका विशाखापट्टनम में बना है, ठीक है, I N S उसमें। रुद्रम क्या है आपका? रुद्रम आपकी एंटी रेडिएशन मिसाइल है। ए सेट आपकी एंटी सैटेलाइट मिसाइल है। नाग क्या है? एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। धनुष क्या है? बैलिस्टिक मिसाइल है। ओके हम्म ओके ना। ऑपरेशन बंदर, ठीक है, जो आपका बालाकोट एयर स्ट्राइक है, तो वो आपका वेस्टर्न एयर कमांड ने करा था। ओके, किसने करा था? वेस्टर्न एयर कमांड जो दिल्ली में है। Following missile fitted with Rafale, Rafale के साथ ये सारी मिसाइल आपकी फिट की जाती हैं। Which of the सर्वोत्तम सिर्फ सुरक्षा है, हम अपने माथे का नक्शा है, हम है ना है ना हिंदुस्तान, यानी एन एस जी। और मार्कोस का है the few, okay, the few the fearless, okay, the few the fearless, okay. जैसे आपका पैरा एस एफ का क्या है? पैरा एस एफ, पैरा एस एफ का आपका क्या है? पैरा एस एफ का है आपका शत्रु जीत, ठीक है, पैरा एस एफ का क्या है आपका? शत्रु जीत। और गरुड़ कमांडो फोर्स का मेरा फेवरेट है प्रहार से सुरक्षा, ऑफेंस बाय defence, प्रहार से सुरक्षा, ऑफेंस बाय defence, प्रहार से सुरक्षा। आपको होमवर्क दे रहा हूं कि एस पी जी का बताना क्या आदर्श वाक्य है। ओके, एस पी जी का बनाना, एस पी जी का बताना। हम्म ओके, एस पी जी का आपको होमवर्क दे रहा हूँ कि एस पी जी का आपको आदर्श वाक्य बताना है। ओके हाँ बिल्कुल, चलो एयर टू एयर रिफ्यूलर, तो वो इल्यूशन अठहत्तर है, ठीक है, इल्यूशन अठहत्तर। तो देखो ये आपका एयर टू एयर रिफ्यूलर है इल्यूशन अठहत्तर, ये I L sorry Ilyushin अठहत्तर, ये I L seventy six है। ग्लोब मास्टर से पहले सबसे बड़ा प्लेन होता था, ठीक है, इस पर नेत्रा रेडार लगा है, ये ग्लोब मास्टर, ये सी सेवनटीन हरकुलिस आपका सबसे कठिन से कठिन परिस्थितियों में ये उतर सकता है। ये दौलत बेग ओल्डी टू थाउजेंड फोर्टीन की इमेज है, वर्ल्ड की हाईएस्ट एयर स्ट्रिप है, वहाँ पे ये लैंड हुआ था। होमवर्क आपको है, ये होमवर्क है आपका, आपको बताना है कि भाई ये जो राइफल आप देख रहे हो, ठीक है, इस राइफल का नाम क्या है। ओके हम्म ओके, तो जरा बताना आपको, इस आपको होमवर्क होमवर्क में इमेज दिखा के कम से कम पता तो लगे कि आपका इस राइफल का नाम बताना है। वो जो पहली राइफल दिखाई है उसका नाम जो ढूंढेगा ना, मान जाऊंगा कि भाई आप लोग defence के लिए पूरे डाई हार्ड है। इसका तो बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा। Okay hmm Umang Pandey air force Y नहीं एम फोर सेवन, मतलब बस तुम्हारी वो सोच ना पबजी तक ही सीमित है क्या? अरे वो गन्स पुरानी हो चुकी हैं, अब लेटेस्ट गन यूज़ होती हैं। ए के एम कहाँ से ए के एम दिख रही है, ये ए के एम कहाँ से दिख रही है? हम्म अब मेरी बात ध्यान से सुनो। बयासी परसेंट फ्लैट डिस्काउंट का फ़ायदा उठाओ, capital U one nine one. और हमारे जितने भी टेस्ट सीरीज़ है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, जितना रगड़ा उतना तगड़ा, AFCAT वगैरह, तो आप ये बयासी परसेंट आप फाइव ज़ीरो फाइव रुपीज़ में आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं और टेस्ट करके अपनी परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ कर सकते हैं। AFCAT की पूरी एक डिटेल बुक है, ये आप ओनली मेरे ख्याल से फोर फिफ्टी नाइन रुपीज़ में ये हार्ड कॉपी बुक है, आपके घर तक पहुंच जाएगी। इसमें आपका पूरा प्रैक्टिस सेट है और आपका कॉम्प्रहेंसिव गाइड भी है, ये भी आप ले सकते हैं। और आपको हमारे साथ preparation करनी है तो अभी हमारा तेरह दिसंबर से बैच शुरू हुआ, जिसमें मैंने चौदह दिसंबर से क्लास ली, यानी आज इसमें मेरी थर्ड क्लास होगी। तो ये मिशन AFCAT कंप्लीट बैच है, seventy seven percent discount two zero six nine rupees में आप capital U one nine one discount code को यूज़ करके इसे ज्वाइन कर सकते हैं। मैं मिलूंगा आपको कल, सॉरी आज शाम सात बजे। और ये वाला जो है ना, कहाँ गया, एक सेकेंड, इसके बारे में आपको ये देखो, ये एक बार और देख लो जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है। कहाँ गया, अरे आज कितने क्वेश्चन करा दिए मैंने।
हाँ, इस गन का नाम और इस गन की स्टोरी मैं आज आपको ज़रूर बताऊंगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही, और सभी को जय हिंद, जय भारत, और मिलते हैं सात बजे। Thank you very much. और सेशन को लाइक ज़रूर करिएगा अगर आपको अच्छा लगे तो।